वर्ष 2023 की विदाई का वक्त नजदी का गया है। नए साल 2024 के आने में अब कुछ ही दिनों का समय बचा है। नए साल 2024 सभी के लिए नए उम्मीदें, नए सपने, नए लक्ष और चुनोतियों का सामना करने का साल होगा। नए साल को बहतर बनाने के लिए नए नए संकल पले रहे है। नए साल 2024 सभी के जीवन में धीर सारी उम्मीदें लेकर आने वाला वर्ष होगा। नए वर्ष 2024 की स्वागत की तयारियां चरम पर है। साल के अम्तिन दिन 31 दिसंबर 2023 रविवार की बधिरात्री में 12 बस्ते ही सं 2024 का आगाज हो जाएगा। जोतिश शास्त्र के अनुसार नए साल सभी के लिए बहतर और शुब रहेगा। जोतिश शास्त्र के अनुसार नवर्ष 2024 का आरंब पॉष कृष्ण पंच में दिन सोंबार को तीन राजयोग एवं दो नक्षत्रों के युग्म संयोग में होगा। नए साल के पहले दिन देव गुरु ब्रिहस्पती अपनी स्वा राशी मेश में और चंद्रमा के सिंग राशी में विद्धिमान होने से गुरु की सीधी द्रिष्टी चंद्रमा पर पढ़ने से गज केसरी योग का संयोग बन रहा है। वह 31 दिसंबर को गुरु का मेश राशी में मार्गी होने से गज लक्ष्मी योग तथा एक जनवरी 2024 की अहले सुबह से आयुश्वान योग भी रहेगा। अभी नए साल की शुरुवात भगवान की पूजा से करती है। ऐसी मानेता है कि नए साल का आगाज प्रभु की अश्रुवात से करने से पूरा साल अच्छा होता है। प्रथाने वाली सभी समस्याएं दूर रहती हैं। इस बार नया साल सोमवार के दिन से शुरु हो रहा है। सोमवार का दिन चंद्रमा इवं भगवान शिव को समर्पित है। चंद्रह के शुप प्रभाव से जातक को मानसिक शान्ती, कलह, मनोरोग, चिर्चिडापन, खालीपन से छुटकारा मिलता है। वही तीन राजयोग में भगवान भोलेनात को जलारपन, रुद्राविशेक वपार्थी पूजन करने से सभी प्रकार की समस्याओं से निजात मिलेगी। न वर्ष दोहजार चौबीस, वर्ष दोहजार तेज से ज्यादा रहत भरा वप्रगती कारक रहेगा। वर्ष दोहजार चौबीस में पाँच गुरु पुश्ययोग वतीन रवी पुश्ययोग बनेंगे। नया साल आर्थी द्रिष्टी से उत्तम रहने वाला है। वर्ष दोहजार चौबीस के आरंप से ही भारत की व्रिधी में ग्रहों की चाल वर्दान साबित होंगे। नवर्ष में व्यवसाईक शित्र से जुड़े जातकों की उन्नती होगी।